इस लेक्चर में उत्तराखंड के चार धाम एक्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। अभी रिसेंटली न्यूज में इसलिए है क्योंकि उत्तराखंड गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, घोषणा की है कि जो चार धाम देवस्थानम मैनेजमेंट एक्ट है उसको विड्रॉल कर लेगा उत्तराखंड। विड्रॉल का मतलब वापस लेगा, ले लेगा, यानी कि इस एक्ट को रिपील कर देंगे, रद्द कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। इसके कैंसिल होने की वजह से उत्तराखंड चार धाम देवस्थानम मैनेजमेंट जो बोर्ड बना हुआ है उसको अबॉलिश कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। क्योंकि देखो बहुत सारे यहाँ पे देखो विश्व हिंदू परिषद प्रोटेस्ट कर रहे हैं, फोर श्रीन्स हैं, उसके स्टेक होल्डर हैं, मतलब चार चार तीर्थ स्थान है। श्रीन का मतलब तीर्थ स्थान जहाँ पे धार्मिक लोग घूमने के लिए जाते हैं, तीर्थ यात्री जाते हैं, तो वो प्रोटेस्ट कर रहे थे। कुछ प्रिस्ट हैं यहाँ पे पुजारी, वो भी प्रोटेस्ट कर रहे थे। तो ये अनाउंस किया है कि अभी वापस ले लेंगे इसे, ये प्रोटेस्ट चल रहा है जब वापस लिया तो ये, लेकिन गवर्नमेंट ने वापस क्यों लिया ये? देखो एनवायरमेंटल कंसर्न की वजह से, कुछ पर्यावरण के लिए इशू आ रहे थे, पर्यावरण इशू। अगर ये प्रोजेक्ट बनाया जाता तो 690 हेक्टेयर का जो फॉरेस्ट है वो भाई साहब खत्म हो जाता, डिस्टर्ब हो जाता, पचपन हजार ट्रीज काटे जाते, लगभग 20 मिलियन क्यूबिक मीटर जो सॉइल है वो यहाँ पे इरोजन हो जाता, जो यहाँ की बायोडाइवर्सिटी है उसका लॉस हो जाता, इकोलॉजी का लॉस हो जाता। रोड को चौड़ाने की वजह से बहुत सारे वेजिटेशन है यहाँ पे, पेड़ बने हुए हैं, वो उखाड़ने पड़ते। तो ये Chardham Project है क्या? देखो इस प्रोजेक्ट में क्या है, लगभग आठ सौ नवासी किलोमीटर का नेशनल हाईवे बनाया जाता, रोड बनाए जाते हैं इसमें, नेशनल हाईवे, उनका डेवलपमेंट इंप्रूवमेंट होता है इसमें। जो प्रोजेक्ट है ये चार जो तीर्थ स्थान है ना यहाँ पे, चार धाम जिनको बोला जाता है, बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री, इनको ये कनेक्ट करता। और ये चारों बीच में आते हैं, तब कैलाश मानसरोवर यात्रा करते हैं ना तीर्थ यात्री, कुछ हिंदू धर्म के लोग जैसे जाते हैं वहां पे तीर्थ स्थान के लिए। ये कैलाश जो पर्वत है कहाँ पे है, ये देखो तिब्बत में पड़ता है, यहाँ पे जो उत्तराखंड है, उत्तराखंड से यहाँ पे तिब्बत में पड़ता है, तो इसकी यात्रा करने के लिए जाते हैं उत्तराखंड से होते हुए, तो ये बीच में पड़ते थे ये। तो ये है जैसे उत्तराखंड का मैप है ये, यहाँ पे ये यमुनोत्री, गंगोत्री, यमुनोत्री यमुना नदी निकलती है यहाँ से, गंगोत्री गंगा नदी निकलती है, इधर गोमुख है यहाँ से निकल के ये गंगोत्री है, ये केदारनाथ है, ये बद्रीनाथ है। तो ये जो प्लेस है यहाँ पे मंदिर भी बने हुए हैं, यहाँ से होते यात्री जाते थे कैलाश पर्वत की यात्रा करने। तो ये रोल क्या है नेशनल सिक्योरिटी का, इसमें नेशनल सिक्योरिटी की भी बात हो रही है इसमें। देखो ये प्रोजेक्ट क्या है, क्योंकि यहाँ पे इंडिया और चाइना का बॉर्डर लगता है, तो एक तरह से इंडिया चाइना बॉर्डर में ये रोड कनेक्ट करेंगे। वहाँ पे आर्मी कैंप है जो देहरादून में और मेरठ में जो कैंप बने हुए हैं, वहाँ पे मिसाइल बेस हैं, हैवी मशीनरी रखी हुई है, आर्मी के जो इक्विपमेंट है, मिसाइल गन, गोला बारूद, ये आसानी से वहाँ पे आर्मी तक पहुँचाए जा सकते थे अगर ये हाईवे डेवलप होते। तो सुप्रीम कोर्ट का भी कुछ व्यू है इसके रिगार्डिंग। सुप्रीम कोर्ट ने नवंबर 2020 में कहा था, देखो सिर्फ आप डेवलपमेंट पे ध्यान मत दो, नेशनल सिक्योरिटी को, डेवलपमेंट को और इन्वायरमेंटल इश्यू सबको बैलेंस बना के रखो। यानी कि आर्मी ने जो रिक्वेस्ट किया चार धाम का प्रोजेक्ट एक्सटेंड किया जाए, ऐसा ना हो इसकी वजह से इन्वायरमेंट का लॉस हो जाए बहुत ज़्यादा, जो रिकवर नहीं किया जा सके। तो ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। तो यही था इसके बारे में।